आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, दो कला संबंध स्रोतों में समान होना चाहिए। हमारे पास विकल्प दिया गया है, पहला है आयाम, दूसरा है कलांतर, तीसरा है आवृत्ति और चौथा है कलांतर तथा आवृत्ति दोनों। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि कला संबंध स्रोत क्या होता है। तो कला संबंध स्रोत की अगर हम बात करें तो दो, मान लीजिए कि दो स्रोत है हमारे पास, ठीक है, S1 और S2, ठीक, ये दोनों कला संबंध होंगे। इसका मतलब है कि इन दोनों से जो निकली तरंग जो होगी, मान लीजिए ये I1 तीव्रता की तरंग S1 से निकल रही है और ये S2 तरंग, ये S2 स्रोत से I2 तीव्रता की तरंग निकल रही है, ठीक है। तो इन दोनों तरंगों का की आवृत्ति क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए और इनके बीच का कलांतर, ठीक है, कलाओं का अंतर क्या होना चाहिए, कलांतर जिसे हम लोग फाई से सूचित करते हैं, ये क्या रहना चाहिए, नियत रहना चाहिए, ठीक है। मतलब समय के साथ क्या रहना चाहिए, उसमें परिवर्तन नहीं होना चाहिए, समान रहना चाहिए। इसे हम देखते हैं किस प्रकार से आवृत्ति और जो कलांतर है वो नियत रहेगा दो तरंगों के लिए अगर हम देखेंगे, ठीक है। तो ये जो हमने ऊपर में बनाया है S1 और S2 से तरंग, मान लेते हैं कि ये S1 से निकली तरंग है, ठीक है, और ये मान ले रहे हैं S2 से निकली तरंग है। चूंकि दोनों क्या है, हमने बोला है कि कला संबंध है, तो उनकी आवृत्ति और कलांतर क्या होगा, लगभग समान होगा, ठीक है। तो देखिए ये कला संबंध है, तो इनसे जो निकली तरंग है ये जीरो हो गया, ये पाई हो गया, ये दो पाई हो गया, ठीक है, इस प्रकार से ये जाएगा। तो देखिए अगर हम आवृत्ति की बात करें दोनों तरंगों के लिए, तो आवृत्ति क्या होता है कि एक समय अंतराल, ठीक है, एक बटा समय अंतराल। तो यहाँ पे समय अंतराल टी बराबर देखेंगे तो दोनों तरंगों के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या है, इन दोनों तरंगों के लिए पहली तरंग के लिए क्या हो जाएगा, एक साइकिल कंप्लीट, तो ये दो पाई हो गया, और दूसरे तरंग के लिए भी ये कितना है, दो पाई है, ठीक है। तो यहाँ पे t बराबर क्या हो गया, दो पाई। तो यहाँ से आवृत्ति f बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा टी बराबर एक बटा दो पाई। तो दोनों तरंगों के लिए जो आवृत्ति है वो हमें समान हो गई, ठीक है। अब कलांतर को, अब कलांतर जो है उसको देखते कि वो नियत रह रहा है कि नहीं, मतलब समान। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, फाइव माइनस जीरो, ठीक है, पाई रह रहा है, फिर दो पाई माइनस पाई, यहाँ से यहाँ तक, तो दो पाई माइनस पाई कितना हो गया, पाई। दोनों स्थिति, फिर इधर तीन पाई लेंगे तो तीन पाई माइनस दो पाई, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से पाई। तो सभी स्थिति में पाई क्या रह रहा है, नियत रह रहा है, मतलब सभी जगह कलांतर जो रह रहा है वो समान रह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से हम समझते हैं। तो कला संबंध स्रोत में पहला है कि आयाम समान होना चाहिए, तो ये नहीं होगा। आयाम क्या होता है, लगभग समान होता है, क्योंकि इस प्रकार से हम देख सकते हैं, ठीक है। कलांतर समान होता है तो सिर्फ कलांतर नहीं होना चाहिए, आवृत्ति और कलांतर दोनों, ये भी नहीं होगा। डी विकल्प क्या हो जाएगा हमारा, सही विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।